गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे Judicial Words, मतलब कि अदालत से रिलेटेड वर्ड्स। so guys हमारा आज का पहला वर्ड है न्याय या फिर इंसाफ। इसको हम english में बोलते हैं जस्टिस। जस्टिस मीन्स न्याय या फिर इंसाफ। कानून या फिर विधि को english में हम लॉ बोलते हैं। लॉ मीन्स कानून या फिर विधि। न्यायालय या फिर अदालत को हम english में court बोलते हैं। court मीन्स न्यायालय या फिर अदालत। जनपद न्यायालय को english में हम डिस्ट्रिक्ट court बोलते हैं। डिस्ट्रिक्ट court. सर्वोच्च न्यायालय को english में हम सुप्रीम court बोलते हैं। सुप्रीम court मीन्स सर्वोच्च न्यायालय। उच्च न्यायालय को english में हाई court बोलते हैं। हाई court मीन्स उच्च न्यायालय। सत्र न्यायालय को english में सेशंस court बोलते हैं। सेशंस court. जिला जज को english में डिस्ट्रिक्ट जज बोलते हैं। डिस्ट्रिक्ट जज। मुख्य न्यायाधीश को english में चीफ जस्टिस बोलते हैं। चीफ जस्टिस। सत्र न्यायाधीश को english में सेशन जज बोलते हैं। सेशन जज। न्यायिक अधिकारी को english में जुडिशियल ऑफिसर बोलते हैं। Judicial officer. तो फ्रेंड वकील को english में हम एडवोकेट बोलते हैं। एडवोकेट। और एडवोकेट के अलावा हम इसको लॉयर भी बोलते हैं। लॉयर। और लॉयर के अलावा हम इसको बैरिस्टर भी बोलते हैं। बैरिस्टर। और बैरिस्टर के अलावा हम इसको काउंसिल भी बोलते हैं। काउंसिल। तो फ्रेंड्स एडवोकेट, लॉयर, बैरिस्टर और काउंसिल में क्या डिफरेंस है? तो फ्रेंड्स जो इंडिया से लॉ की डिग्री लेते हैं या एलएलबी करते हैं उनको हम लॉयर बोलते हैं। जो इंग्लैंड से लॉ की डिग्री लेते हैं उनको हम बैरिस्टर बोलते हैं। और जो लॉ करने के बाद किसी भी बार काउंसिल से रजिस्ट्रेशन कराकर लाइसेंस करा लेते हैं कि अब वो केस लड़ सकते हैं, तो उनको हम एडवोकेट बोलते हैं। अगर इसको हम सिंपल भाषा पर लें तो जो सिर्फ एलएलबी करते हैं उसको हम लॉयर बोलते हैं, और जो एलएलबी करने के बाद में अपना लाइसेंस करवा लेते हैं उसको हम एडवोकेट बोलते हैं। महान्यायवादी को english में हम अटॉर्नी जनरल बोलते हैं। अटॉर्नी जनरल। महाधिवक्ता को english में हम एडवोकेट जनरल बोलते हैं। एडवोकेट जनरल। सरकारी वकील या फिर शासकीय अधिवक्ता, इसको english में हम गवर्नमेंट काउंसिल बोलते हैं। गवर्नमेंट काउंसिल।
महान्यायाधिकर्ता को english में सोलिसिटर जनरल बोलते हैं। सोलिसिटर जनरल। अभियोजन अधिकारी को हम प्रोसिक्यूशन ऑफिसर बोलते हैं। प्रोसिक्यूशन ऑफिसर। आजीवन कारावास या फिर उम्र कैद, इसको english में हम लाइफ इम्प्रिजनमेंट बोलते हैं। लाइफ इम्प्रिजनमेंट। फांसी, मृत्युदंड या फिर मौत की सजा, इसको english में हम डेथ सेंटेंस बोलते हैं। डेथ सेंटेंस। और इसके अलावा आप इसको कैपिटल पनिशमेंट भी बोल सकते हो। कैपिटल पनिशमेंट। पीड़ित को english में हम विक्टिम बोलते हैं। विक्टिम। और विक्टिम के अलावा आप इसको एग्रीव्ड भी बोल सकते हो। एग्रीव्ड। वादकारी को english में हम लिटिगेंट बोलते हैं। लिटिगेंट। मुवक्किल या फिर पक्षकार को हम क्लाइंट बोलते हैं। क्लाइंट। इल्जाम या फिर आरोप को english में चार्ज कहा जाता है। चार्ज। गवाह या फिर साक्षी को english में हम विटनेस बोलते हैं। विटनेस। सबूत या फिर साक्षी को english में एविडेंस बोलते हैं। एविडेंस। मुलजिम या फिर अभियुक्त को english में एक्यूज्ड बोलते हैं। एक्यूज्ड। पेशी या फिर सुनवाई को english में हियरिंग बोलते हैं। हियरिंग। गवाही को english में टेस्टिमनी बोलते हैं। टेस्टिमनी। विचारण या फिर परीक्षण को english में ट्रायल बोलते हैं। ट्रायल। प्रति परीक्षा या फिर जिरह को english में क्रॉस एग्जामिनेशन बोलते हैं। क्रॉस एग्जामिनेशन। शपथ या फिर कसम को हम english में ओथ बोलते हैं। ओथ। जुर्म इकबाल करना को english में कन्फेशन बोलते हैं। कन्फेशन।
बचाव साक्ष्य को english में डिफेंस एविडेंस बोलते हैं। डिफेंस एविडेंस। बहस या फिर दलील को english में आर्ग्यूमेंट बोलते हैं। आर्ग्यूमेंट। फैसला या फिर निर्णय को english में डिसीजन बोलते हैं। डिसीजन। और डिसीजन के अलावा आप इसको जजमेंट भी बोल सकते हो। जजमेंट। जुर्माना को english में पेनाल्टी बोलते हैं। पेनाल्टी। सजा या फिर दंड को english में पनिशमेंट बोलते हैं। पनिशमेंट। बरी या फिर दोष मुक्त को english में एक्विटल बोलते हैं। एक्विटल। बंदी या फिर कैदी को english में प्रिजनर बोलते हैं। प्रिजनर। दोष सिद्धि को english में कन्विक्शन बोलते हैं। कन्विक्शन।
और फ्रेंड्स, आज का क्विज है, आप लोगों को बताना है कि पीड़ित को हम english में क्या बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लाइक कमेंट शेयर करने से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है नए नए वीडियोस बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए यहीं तक, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
हो गाइस, क्या आपको लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर्स को हेल्प कर सकती है उनकी english इंप्रूव करने में? अगर आपका आंसर है यस, तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे शेयर बटन पर क्लिक करके अपने व्हाट्सएप पर जाइए और अपने फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर्स के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए और लाइक करना मत भूलिए, जिससे मेरा वीडियोस बनाने का मोटिवेशन बना रहे। Thank you so much for watching. See you in the next video. Till then keep learning, keep practicing and keep growing. Take care, goodbye.